साथियों, हमारी सरकार का लक्ष्य नागरिकों की आकांक्षाओं को पूरा करने के साथ ही इस बात का भी है कि गरीबों के, मध्यम वर्ग के पैसे बचें। आयुष्मान भारत योजना के तहत अभी तक करीब चार करोड़ गरीब मरीज मुफ्त इलाज ले चुके हैं। इससे इन सभी परिवारों के हजारों करोड़ रुपए बचे हैं जो सरकार ने वहन किए हैं। कोरोना काल में मुफ्त टीकाकरण पर हजारों करोड़ रुपए सरकार ने खर्च किए ताकि गरीब को, मिडिल क्लास को अचानक आई इस गंभीर बीमारी की विपत्ति के कारण जेब से खर्च करना न पड़े, कर्ज करना न पड़े। पहले कोरोना आया, फिर दुनिया में लड़ाई आ गई, इससे दुनिया में से हमें आज महंगी खाद खरीदनी पड़ रही है। यूरिया जिसके एक बैग की कीमत आज दो हजार रुपये से ज्यादा है, उसे हम किसानों को सिर्फ दो सौ छियासठ रुपये में उपलब्ध करा रहे हैं। दो हजार रुपये की बैग तीन सौ रुपये से भी कम रुपयों में दे देते हैं। किसानों पर बोझ ना पड़े, इसलिए इस वर्ष सरकार दो लाख करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च इसके पीछे कर रही है। केंद्र सरकार की पीएम किसान सम्मान निधि भी किसानों के लिए वरदान वरदान साबित हो रही है। आपने देखा होगा कुछ दिन पहले ही जो सोलह हजार करोड़ रुपए उसकी जो किस्त भेजी थी वो हर लाभार्थी किसान तक पहुंच गई, फौरन पहुंच गई, दूसरी मिनट। अभी दो लाख करोड़ रुपए से अधिक किसानों के बैंक खाते में हमारी सरकार ने जमा कराए हैं। और ये मदद तब पहुंची है जब बुआई का समय होता है, जब खाद के लिए, दवाओं के लिए किसानों को जरूरत होती है।
किसान फसल बेचते हैं तो पैसा भी अब सीधे बैंक अकाउंट में आता है। मनरेगा का पैसा भी सीधा बैंक खाते में जाता है। यहां तक कि हमारी गर्भवती माताओं को जब अच्छे खाने की सबसे अधिक जरूरत होती है तब मातृ वंदना योजना से हजारों रुपये सीधे उन तक पहुंचते हैं। भाइयों और बहनों, ये सब कुछ अगर सरकार आज कर पा रही है तो उसके पीछे सबसे बड़ा कारण है सेवा भाव, आप सबके प्रति समर्पण और कोई कितनी ही हमारी आलोचना करे, हम गरीबों का भले करने की राजनीतिक इच्छा शक्ति से, आपके आशीर्वाद से, समर्पण भाव से आगे बढ़ा रहे हैं।